My dear PKdians, I am Mudita and you watching your favorite MuDita IAS WaRriors. So आज से हम मैथ्स की worksheet स्टार्ट कर रहे हैं। ये worksheet फर्स्ट है, real numbers चैप्टर शुरू करने वाले हैं और रियल नंबर मैंने आपको ऑलरेडी पीकेडियंस को करवा दिया है। सो यहाँ पे आपकी होने वाली है रिवीजन। सो गाइज, अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। और क्वेश्चन था कि मैम do की तरफ, डी ओ ई की तरफ से worksheet आनी स्टार्ट हो गई है क्या? तो देखिए अभी ऑफिशियली स्टार्ट नहीं हुई है, बट मैंने आपको बताया था जो सेम चैप्टर है उसकी आपको सेम worksheet मिलने वाली है। सो हम टू स्टेप आगे चलते हैं, इसलिए हमारे पीकेडियंस ने कहा है कि उनको सेम worksheet पहले से ही करा दी जाए। सो हम स्टार्ट कर रहे हैं। हमारा पहला टॉपिक है Euclid devision lemma. सो सबसे पहले समझ लेते हैं कि Euclid devision lemma क्या होता है। यूक्लिड हमारे मैथमेटिशियन का नाम है जिन्होंने ये मेथड दिया है, इसलिए यूक्लिड डिवीज़न मतलब डिवाइड करना और लेमा मतलब तरीका। डिवाइड करने का एक तरीका, एक मेथड, एक सिनेरियो दिया है जिसे हम Euclid devision lemma कहते हैं। इसके according Euclid division lemma says that for any positive integer a and b, कोई भी हमारे पास दो पॉजिटिव इंटीजर हो सकते हैं ए एंड बी, ओके, कोई भी इंटीजर्स हो सकते हैं, there exist unique whole number, जो एक यूनिक होल नंबर में एग्जिस्ट करेंगे और इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेंगे। कंडीशन क्या है हमारे पास? A equals to B Q plus R, this is the condition. And यहाँ पे आर जो है वो जीरो के इक्वल हो या जीरो से बड़ा होना चाहिए, बस बी से छोटा होना चाहिए। अब आप इस कंडीशन को और भी अच्छे से समझ सकते हो डिविडेंड एंड डिवीजर वाले रूल से। जब भी हम किसी भी वैल्यू को डिवाइड करते हैं, आपको याद होगा छोटी क्लासेस में आपने थर्ड फोर्थ में डिवाइड में लॉन्ग डिवीजन में पढ़ा होगा कि जिसको आप डिवाइड करते हो उसे हम क्या बोलते हैं, डिविडेंट बोलते हैं। जिससे डिवाइड करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, डिवीजर बोलते हैं। और जो यहाँ पे हमारा आता है वो क्वोशेंट होता है और वैल्यू जो एंड में बचती है उसको हम क्या बोलते हैं, रिमाइंडर बोलते हैं। और इसको लिखने का तरीका ही होता है a equals to B Q plus R. This is your B, this is your Q, this is your R. और ए क्या होता है, ए मतलब यहाँ पे जो हमारा डिविडेंट है उसको हम क्या बोलते हैं, ए बोलते हैं। तो ये कोई नई चीज़ नहीं है, ये आपने छोटी क्लासेस में पढ़ा है, बट आपने यूक्लिड का नाम पहली बार पढ़ा है। और यहाँ से आप एक चीज़ सीखेंगे कि इस मेथड से आप HCF फाइंड कर सकते हैं, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर फाइंड कर सकते हैं दो नंबर के बीच में with the help of Euclid division lemma. तो इससे आपको HCF निकालना बहुत ईजी हो जाता है। ओके, अब यहाँ पे आपको एक एग्जाम्पल दे रखा है, पहले हम इसे सॉल्व करेंगे, उसके बाद ट्राई it your self वाले क्वेश्चंस भी करेंगे। सो, आपका एग्जाम्पल है Show that every positive even integer, यहाँ पे थोड़ा मैं आपको जूम करके दिखाऊंगी। शो that आपको क्या करना है, प्रूव करना है कि कोई भी even integer, so that even integer is the form of two Q. कोई भी इवन इंटीजर है तो वो टू क्यू की फॉर्म में होगा, एंड ऑड इंटीजर है, कोई भी ऑड पॉजिटिव इंटीजर है तो वो टू क्यू प्लस वन की फॉर्म में होगा और क्यू हमारा कोई इंटीजर है। तो आपको इसे प्रूव करके दिखाना है। कैसे प्रूव करेंगे हम? पहले हम लेट कर लेंगे कि let a be any positive integer. हमने मान लिया कि ए जो है वो हमारा कोई भी पॉजिटिव इंटीजर है और हमें कंडीशन पता है, कंडीशन यूक्लिड क्या बोलता है कि zero equal to r greater than b. जो हमारा रिमाइंडर है या तो वो ज़ीरो होना चाहिए या ज़ीरो से बड़ा, लेकिन जो भी रिमाइंडर है वो हमेशा हमारा बी से, यानी जिससे आप डिवाइड कर रहे हो उससे तो हमेशा रिमाइंडर क्या होगा, छोटा होगा according to Euclid division algorithm. Okay, let a be an positive integer और बी इक्वल्स टू टू। तो यहाँ पे देखिए हमें कैसे दे रखा है टू क्यू प्लस वन। हमने पढ़ा है a equals to b q plus r. So यहाँ पे इसकी तरह मिलता जुलता ये यहाँ पे हमें नजर आ रहा है। तो ये देखिए बी क्यू प्लस आर, अगर हम इससे कंपेयर करें तो बी की वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी, टू हो जाएगी। ओके, सो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि ए हमारा कोई पॉजिटिव इंटीजर है और बी शुड बी टू, ये आपको क्वेश्चन से ही मिल जाता है। तो यहाँ पे जब आप Euclid devision lemma लगाओगे तो Euclid devision lemma से हम लिख सकते हैं a equals to b q plus r, और ये वाली कंडीशन ये हर बार आपको लिखनी होगी। जैसे कि हमें पता है कि जो आर है, जो b है उसकी b से छोटी होती है r की वैल्यू, तो यहाँ पे b की वैल्यू हमारे पास कितनी है, टू, तो r जो है वो टू से छोटा होगा। टू से छोटा क्या क्या हो सकता है, या तो ज़ीरो या तो वन। रिमाइंडर हमेशा हमारा b से छोटा होगा, डिवीजर से छोटा होगा। तो जब b fix हो गया, डिवीजर फिक्स हो गया टू, तो रिमाइंडर या तो ज़ीरो होगा या वन होगा। तो अगर हम r की वैल्यू इस पोर्शन में r की value if r equal to zero, अगर r को हम ज़ीरो रखते हैं तो हमारा क्या होगा, a equals to two q plus zero, क्योंकि हमारा क्या है टू क्यू प्लस आर होता है, two q plus r, r की जगह पे हमने क्या रख दिया ज़ीरो, तो a equal to कितना आ गया टू क्यू। इसी तरीके से अगर हम आर की जगह पे वन रखेंगे तो कितना आ जाएगा, a equals to two q plus one. तो यहाँ पे हम लोग ये क्लियरली देख सकते हैं कि जब इवन इंटीजर है तो वहाँ पे कितना आ रहा है टू क्यू, और जब ऑड इंटीजर है तब आ रहा है टू क्यू प्लस वन। तो यहाँ से क्लियरली प्रूव हो रहा है कि if a is any form of two q, अगर ए कोई पॉजिटिव इंटीजर है टू क्यू की फॉर्म में है तो देखिए हमारा जो इवन वैल्यू आएगी वो टू क्यू आएगी और ऑड वैल्यू आएगी टू क्यू यहाँ पे आपको क्वेश्चन दे रखा है ट्राई it yourself में। ये क्वेश्चन हम लोग बाद में सॉल्व करेंगे, पहले हम सीख लेते हैं कि यूक्लिड डिवीजन से आप लोग HCF कैसे फाइंड कर सकते हैं। सो, यहाँ पे आपको जब भी HCF फाइंड करना होगा तो आपके पास दो नंबर होंगे, तो हम क्या करेंगे, एक नंबर को सेकंड नंबर से डिवाइड करेंगे। इसके लिए रूल है कि जो भी नंबर हमारा बड़ा है उसको अंदर रखा जाएगा। जैसे आपको 42 एंड 10 दे रखा है तो आप 42 को अंदर रखोगे और 10 से डिवाइड करोगे। दूसरा रूल है कि जब आपका रिमाइंडर अगर ज़ीरो आ जाता है तो जिससे आपने डिवाइड किया था वही आपका HCF होगा, बट अगर रिमाइंडर आपका ज़ीरो नहीं आता तो आप अगेन डिवाइड करोगे और अब आपका जो डिवीज़र है वो आपका डिविडेंड बन जाएगा। यहाँ पे हम लोग एक देख लेते हैं। यहाँ पे आपको दो वैल्यू दे रखी हैं, four five five and four fifty five and forty two. इन दोनों का आपको HCF निकालना है। सो देखिए स्टेप वन, फोर फिफ्टी फाइव ये हमने किया तो 42 से हम डिवाइड जब कर रहे हैं तो 10 बार में जा रहा है और रिमाइंडर बच रहा है थ-, 35। रिमाइंडर यहाँ पे ज़ीरो नहीं आया इसलिए हम अगेन इसको डिवाइड करेंगे। अगले स्टेप में जब 42 को किया तो 35 से जो हमारा रिमाइंडर बचा था अब उससे डिवाइड करेंगे, ठीक है, इस तरीके से करेंगे। 455 इसको आप 42 से करोगे 10 बार में तो 10 बार में यहाँ पे 420 आ जाएगा। ओके, और आपका रिमाइंडर कितना बच रहा है यहाँ पे 35। अब जब 35 आया वो रिमाइंडर ज़ीरो नहीं है तो आप अगेन डिवाइड करोगे। अब जो आपका डिवीज़र था ये डिविडेंट बन जाएगा। तो 35 जब आपने किया तो एक बार में आपका आ गया 35। अब आपके पास फिर से बच गया कितना 7, तो आपके पास 7 बच गया। अब आपका जो ये 35 है इसको आप 7, अ, से करोगे तो आपका 5 पे कंप्लीट डिवाइड हो जाएगा और रिमाइंडर बचेगा 0। तो हम इसे 3 स्टेप में लिखेंगे। कैसे, A equals to B Q plus R, इसी फॉर्मेट में आपको लिख के दिखाना है कि 42 ये 10 बार में प्लस 35 बच गया। इसके बाद स्टेप 2, 42 को जब हमने किया तो 35 1 बार में प्लस 7 और 35 को किया तो 7 इंटू फाइव प्लस 0। तो यहाँ से हमें HCF इन दोनों का क्या मिल गया, जिस पे आपको रिमाइंडर 0 मिला वही आपका HCF होगा। तो किस पे मिला आपको, यहाँ पे 7 पे। सो यहाँ पे हमारा जो इन दोनों का HCF होगा वो कितना होगा, 7 होगा। ओके, तो 7 is the HCF। अब यहाँ पे आपको ट्राई it your self में एक क्वेश्चन आपको HCF निकालने का दिया है, एक प्रूव करने का दिया है। सो, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बोल रखा है कि क्लास नाइन्थ के 576 स्टूडेंट हैं, क्लास टेंथ के 448 स्टूडेंट हैं। इन दोनों का अगर हम if if the selection of these two classes, अगर हम इन दोनों क्लासेस का सिलेक्शन करते हैं are to be made where number of student should be same in each section. So her section में बराबर स्टूडेंट होने चाहिए। Then find the maximum number of section. दोनों क्लास का मैक्सिमम कितना सेक्शन बनेगा। ओके, क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट दे दिए, टेंथ के स्टूडेंट दे दिए, मैक्सिमम कितने सेक्शन बनेंगे और उसके लिए आपको हिंट दिया है कि HCF निकालना पड़ेगा।
Highest common factor. So चलिए हम दोनों क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं ट्राई इट योरसेल्फ में, question this and question this. Okay, solution देखते हैं और देखते हैं आपको कितनी जल्दी समझ में आता है। ट्राई इट योरसेल्फ का अगर हम पहला क्वेश्चन देखें तो वहाँ पे आपको प्रूव करना है कि six Q plus one, six Q plus three आपका आएगा। तो यहाँ पे भी आप ऐसे मान लोगे let a be an positive integer. हमने एज्यूम कर लिया कि ए हमारा कोई इंटीजर है और बी की वैल्यू सिक्स, क्योंकि क्वेश्चन में आपको दे रखा है सिक्स क्यू प्लस वन, और आप जब कंपेयर करोगे a equals to B Q plus R, तो यहाँ पे बी की जगह पे आपको क्या नज़र आ रहा है, सिक्स नज़र आ रहा है। ओके, बाय यूक्लिड एल्गोरिदम, अगर आप यूक्लिड एल्गोरिदम से लिखो तो ये हमारा होता है a equals to B Q plus R, और जो आर है वो हमेशा बी से छोटा होना चाहिए जी, और जीरो के बराबर होना चाहिए या जीरो से बड़ा। तो बी हमें सिक्स पता है, तो सिक्स से छोटी कौन कौन सी वैल्यू होगी, zero, one, two, three, four, five. तो पॉसिबल रिमाइंडर की वैल्यू क्या क्या हो सकती है, zero, one, two, three, four, five. तो हम आर की जगह पे एक बार जीरो रखेंगे, एक बार one, two, three, four, five, और वहां से हम बताएंगे इंटीजर्स। तो जब r, when r equals to zero, तो a equals to six Q plus zero, that mean six Q. जब आप आर की वैल्यू वन रखोगे तो a equals to six Q plus one, जब टू रखोगे तो six Q plus two, three रखोगे तो six Q plus three, four रखोगे तो six Q plus four and five रखोगे तो ए इक्वल्स टू आपका हो जाएगा six Q plus five. So यहाँ से हम क्लियरली देखिए हमें ये वैल्यू मिल रही है, और क्वेश्चन में हमसे बोला है कि भाई ऑड इंटीजर बताइए, ऑड वाली वैल्यू बताइए। तो ऑड वाली वैल्यू आपकी कौन सी हो जाएगी, six Q plus one, six Q plus three, six Q plus five. तो यहाँ से हम तीन वैल्यू को लिख देंगे, six Q plus one, six Q plus three, six Q plus five. Six Q is any multiple of six, ठीक है, ये सिक्स का कोई भी मल्टीपल है, जब भी उसमें वन ऐड करोगे, फॉर एग्जाम्पल सिक्स का मल्टीपल ट्वेल्व है और ट्वेल्व में वन ऐड किया तो कितना आया, थर्टीन, तो ये हमेशा एक ऑड वैल्यू आएगी। तो ये हमारा प्रूफ हो जाता है ट्राई इट योरसेल्फ का क्वेश्चन फर्स्ट। क्वेश्चन सेकंड है, यहाँ पे बोला है यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिदम से मैक्सिमम नंबर ऑफ हमें फाइंड करने हैं section. Maximum number section find करने के लिए हमें HCF फाइंड करेगा, करना पड़ेगा। सो, ये HCF निकालने के लिए एल्गोरिदम तो लिख दिया है, लेकिन यहाँ पे आपको पहले HCF के लिए डिवाइड करके देखना पड़ेगा। सो, मैं यहाँ पे पहले आपको डिवाइड करके दिखाऊंगी कि फोर, फाइव सेवेंटी सिक्स को फोर एटी एट से हम डिवाइड करेंगे तो कैसे डिवाइड होगा। सो, हमारे पास है five seventy six, five seven six, इसे हमें किससे करना है, फोर फोर एट से हमें डिवाइड करना है। तो एक बार में हमारा आएगा फोर फोर एट, और जब आप इसे सब्ट्रैक्ट करोगे, माइनस करोगे, तो यहाँ पे हमारे पास कितना बच जाएगा, सोलह में से आठ गया आठ, इसके बाद यहाँ पे एक हमने कैरी दे दिया, तो सिक्स में से फोर गया टू एंड वन, one twenty eight. अब आपका रिमाइंडर जीरो आया नहीं आया, तो अब हम क्या करेंगे, जो ये हमारा था डिवीजर ये बन जाएगा डिविडेंड। फोर फोर एट ओके, अब हम इसे अगेन डिवाइड करेंगे तो हमारा थ्री बार में थ्री टाइम्स में आ जाएगा थ्री एट फोर। अब हमारे पास रिमाइंडर कितना बचेगा, सिक्सटी फोर। अब सिक्सटी फोर बचा तो क्या सिक्सटी फोर कम्प्लीटली ज़ीरो आया? नहीं आया। तो एक बार हम और करेंगे। अब हम क्या करेंगे, सिक्सटी फोर को one two eight, one two eight को करेंगे सिक्सटी फोर से, तो टू बार में हमारा वन टू एट आ जाएगा और रिमाइंडर कितना बच जाएगा, ज़ीरो बच जाएगा। इसका मतलब जो सिक्सटी फोर है, सिक्सटी फोर ही हमारा क्या हो जाएगा, HCF हो जाएगा जब आप इसको कंप्लीट डिवाइड करोगे। सो, इसी को हमने यहाँ पे बाय यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिदम लिख दिया कि फाइव सेवेंटी सिक्स है तो फोर फोर एट वन बार में और वन ट्वेंटी एट रिमाइंडर बचता है। जब फोर फोर एट को करते हैं तो वन ट्वेंटी एट से थ्री बार में जाता है, सिक्सटी फोर रिमाइंडर बचता है। और जब वन ट्वेंटी एट को करते हैं तो सिक्सटी फोर में टू बार में जाता है, जीरो रिमाइंडर बचता है। और HCF यहाँ पे हमें कितना मिलता है, sixty four is the HCF। तो हमें यहाँ पे HCF मिल रहा है सिक्सटी फोर। टोटल स्टूडेंट कितने हैं, देखिए अगर आप टोटल स्टूडेंट कैलकुलेट करोगे तो यहाँ पे class 10 के, क्लास 9 के एंड class 10 के टोटल स्टूडेंट है हमारे पास five seventy six plus four four eight यानी one zero two four, one thousand twenty four. क्योंकि क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए, आपको बोला है मैक्सिमम, अ, सेक्शन कितने होंगे, कितने सेक्शन बनेंगे। तो हमने यहाँ पे HCF निकाल लिया। अब हम क्या करेंगे, दोनों वैल्यू को ऐड कर देंगे। जब आप दोनों वैल्यू को ऐड कर लोगे तो मैक्सिमम नंबर ऑफ सेक्शन क्या होंगे, दोनों को आपको ऐड करके सिक्सटी फोर से डिवाइड करना है। क्लास नाइन के स्टूडेंट प्लस class 10 के स्टूडेंट आ गए वन ज़ीरो टू फोर, और जब आप इसे सिक्सटी फोर से डिवाइड करोगे तो आ जाएगा सिक्सटीन, यानी सिक्सटीन मैक्सिमम आपके क्या बनने वाले हैं, सेक्शन बनने वाले हैं। तो ये हो गया आपका आंसर कि सिक्सटीन सेक्शन। अगर आपसे कोई पूछे कि नाइन्थ के कितने सेक्शन बनेंगे या टेंथ के, तो आप नाइन्थ के सेक्शन भी निकाल सकते हो। नाइन्थ के बच्चे हैं फाइव सेवेंटी सिक्स, इसको HCF से अगर आप डिवाइड करोगे तो आएगा नाइन, यानी नाइन सेक्शन बनेंगे क्लास नाइन के। और अगर टेन के निकालना चाहो तो टेन का है फोर फोर एट, इसको सिक्सटी फोर से डिवाइड करोगे तो सेवन सेक्शन, यानी class 10 के सेवन सेक्शन बनेंगे और क्लास नाइन के नाइन सेक्शन बनेंगे। तो इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। ये क्वेश्चन आपकी एनसीईआरटी में नहीं है लेकिन worksheet में है, तो ये क्वेश्चन आप लोग कर लेंगे। सो, यहाँ पे worksheet कंप्लीट होती है। Do subscribe, hit the bell icon and comment your any query और क्वेश्चंस।